गर्भ में अगर शिशु ज़्यादा हलचल करता है या कम हलचल करता है, ऐसा क्यों है? ठीक बात क्या है और इससे जुड़ी खराब बातें क्या हैं? क्या सही होना चाहिए? Hello and welcome in YouTube mom channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है YouTube mom channel में। यहाँ हम बहुत ही इनोवेटिव, न्यू और आप सभी को अवेयरनेस देने के लिए नई नई इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं। तो गर्भ में शिशु की हलचल से जुड़ी हर उस बात को हम जानेंगे जो एक प्रेग्नेंट माँ को पता होनी चाहिए। ये चार बातों पर निर्भर करता है। फीटल के चार बातों पर निर्भर करता है। सबसे पहले फीटल के काउंट कितना होना चाहिए, पर आर कितना होना चाहिए, फिर भी उसके महसूस होने न होने के भी कुछ सर्टेन क्राइटेरियाज हैं, उसको भी हम समझेंगे। माँ के हीमोग्लोबिन का लेवल, शरीर में खून की कमी तो नहीं, हीमोग्लोबिन का स्तर तो ठीक है, एनीमिया की प्रॉब्लम तो नहीं, माँ की एक्टिविटी और न्यूट्रिशन लेवल और amniotic fluid का स्तर, ये चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो सबसे पहले पॉइंट को समझेंगे, फीटल किक काउंट। यूं तो अगर हम बात करें कि फीटल काउंट कितना होना चाहिए, तो हर घंटे में 10 बार बेबी की रोलिंग या हल्की फुल्की कोई भी तरह की एक्टिविटी आपको महसूस होनी चाहिए। लेकिन क्या 10 से नीचे अगर एक्टिविटी हुई तो गलत है? क्या ये सीरियस बात है? क्या ये ठीक नहीं है बेबी की सेहत के लिए? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मोस्ट ऑफ टाइम आपको बच्चे की एक्टिविटी पता नहीं चलती है जब तक कि बच्चा एक सर्टेन वेट पे नहीं आ जाता और उसके किक्स और रोलिंग्स स्ट्रॉन्ग आपको नहीं महसूस होते हैं। तो ऐसे में किक काउंट करना अर्ली स्टेज में बहुत मुश्किल होता है। 5-6 महीने बाद इसको आप अच्छे से महसूस कर पाते हैं। तो क्या उससे पहले आप घबराएंगे? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन हाँ, 2 घंटे में या पूरे दिन बच्चा मूव नहीं कर रहा है बिल्कुल भी, तो आप अपनी जांचें ज़रूर करवाएं, अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें और बताएं कि बच्चे का किक काउंट या मूवमेंट आपको कितना लग रहा है, और इसको टैली करें अपनी सोनोग्राफी की रिपोर्ट से कि सोनोग्राफी रिपोर्ट में बच्चे की पोजीशन, बच्चे के गले में लूप है या बच्चा कमज़ोर है, बच्चे का वजन कितना है, amniotic fluid कितना है, इन चीज़ों को समझें। अगर सारी चीज़ें ठीक हैं और फिर भी बच्चा मूव नहीं कर रहा तो हो सकता है बच्चे का मिजाज शांत रहने का है और आपको चिंतित नहीं होना है। दूसरा है amniotic fluid. जिन माओ का amniotic fluid का स्तर, यानी कि गर्भ में जो पानी की थैली है जिसमें बच्चा विकास कर रहा है, उस amniotic fluid का स्तर कम है, हाइड्रेशन कम है माँ का, कमजोरी है माँ को, जिस भी कारण से फ्लूइड का स्तर कम है तो भी बच्चे कम एक्टिव होते हैं, क्योंकि उनको पर्याप्त न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है, ऑक्सीजन फ्लो नहीं मिल पाता है, उनके ग्रोथ पैरामीटर्स, ग्रोथ के माइलस्टोन्स को वो शायद टच नहीं कर पा रहे हैं, पूरा नहीं कर पा रहे हैं, इस वजह से भी कम हो जाता है। इसलिए amniotic fluid का स्तर अच्छा बनाए रखने के लिए हाइड्रेशन बराबर रखें, सूप, जूस, चावल का माड़, फ्रूट्स, वाटरी फ्रूट्स को बहुत अच्छे से खाएं। हीमोग्लोबिन का स्तर, जब हम भूखे रहते हैं क्या हम दौड़ भाग कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं।
ऊर्जा चाहिए, शरीर को ऑक्सीजन और ग्लूकोज की मात्रा चाहिए। तो उसी तरीके से अगर माँ का हीमोग्लोबिन कम है तो ब्लड से ऑक्सीजन कैसे पहुंचेगा बच्चे तक पर्याप्त मात्रा में? डेफिनेटली कम मात्रा में ऑक्सीजन कैरी हो पाएगा ब्लड में। तो ऐसे में बच्चे को पर्याप्त न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, ऑक्सीजन नहीं मिल पाता, तो उसकी एक्टिविटी लेवल तो प्रभावित होगा। तो माँ अगर एनीमिक है तो उसका स्तर ठीक करें। हमारे वीडियोस हैं एनीमिया को दूर करने के लिए डाइट से, तो उनको फॉलो कर सकते हैं आप। अब कुछ हम कंडीशंस को समझेंगे कि अचानक से बच्चे की कंडीशन बदलती है। सपोज आप स्ट्रेस में हैं, एंजाइटी में हैं और बच्चा बहुत तेज़ी से मूव करने लगा है, तो बच्चा भी घबराता है। जो फीलिंग माँ को है वो फीलिंग बच्चे को होती है। बच्चा भी एंजाइटी और स्ट्रेस को महसूस करता है और वो बेचैनी और घबराहट महसूस करके और बहुत तेज़ एक्टिविटी करता है। इसी तरह जब आप शादी में बैंड की आवाज़ है या बहुत ज़्यादा ट्रैफिक में है, बहुत ज़्यादा तेज़ म्यूज़िक चल रहा है, ऐसे में भी बच्चे को घबराहट और परेशानी होती है और उसको दिक्कत होती है और वो तेज़ी से मूव करने लगता है। तो अगर कभी भी एनवायरनमेंट चेंज होता है, सराउंडिंग में चेंज आया और अचानक से बच्चे की मूवमेंट बढ़ी, तो आप तुरंत शांत वातावरण में जाएं, डीप ब्रीथ लें, पेट पर हाथ फेरें, बच्चे से कम्युनिकेट करें, सहलाएं पेट को ताकि बच्चा शांत हो सके, क्योंकि ये बच्चे की ग्रोथ के लिए बिल्कुल सही नहीं है। अगर बच्चे की मूवमेंट की बात करें तो पाँचवें महीने से मूवमेंट चौबीसवें हफ्ते से स्टार्ट हो जाता है, लगभग पता चलने लगता है। सेकंड pregnancy में और जल्दी पता लगने लग जाता है, लेकिन नौवें महीने में बच्चे के ग्रोथ बढ़ने की वजह से, स्पेस कम बचने की वजह से बच्चा ज़्यादा मूव नहीं करता। तो इन सारे डायनेमिक्स को ज़रूर आप समझें। एक वीडियो में सारी बातें कवर नहीं हो पाती, तो बच्चे के मूवमेंट से रिलेटेड हमारे अन्य वीडियोस को आप ज़रूर देखें। यहाँ ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियोस के लिंक दिए हैं, उनको आप ज़रूर देखें। Stay tuned, thank you.